नमस्कार, मैं chief editor anti corruption India news से। आज एंटी करप्शन कार्यालय में जो शिकायत आई है उससे रूबरू करा रहा हूँ। इनका क्या प्रकरण, क्या मामला है, उस पीड़ित परिवार से पूछता हूँ। क्या नाम आपका?
मनोज गुप्ता सर।
गुप्ता जी, आप यहाँ पे एंटी करप्शन कार्यालय में आए हैं शिकायत करने, आपका क्या प्रकरण, क्या मामला है?
सर, अभी दस तारीख को मैंने जो है पड़ोसी से, दुकान है मेरे किराने, उनसे उधार पैसा मांगा जो उन्होंने खाया हुआ था दुकान से।
आपका कहना है कि आपके किसी क्षेत्रीय लोगों ने आपसे सामान लिया, खाया पिया था, उसका पैसा उधार था आपका, वो आपने मांगा, तो वो फिर क्या हुआ?
जी जी। तो उन्होंने कहा कि अभी आ रहे हैं, फिर वो घर के अंदर गए, वहाँ से अब लड़कों बच्चों के साथ में आए, दोनों लड़कों के साथ में आए और आके गाली गलौज करते हुए हमको दुकान से बाहर खींच के मारना शुरू कर दिया। और मेरी माताजी या शोर शराबा सुन के और वाइफ नीचे उतरी तो माताजी को धक्का दे दिया और मुझे डंडो लाठी से पीटा है।
जैसा कि पीड़ित परिवार बता रहा है कि कुछ क्षेत्र के दबंगों ने इनकी दुकान से कुछ सामान लिया और खाया पिया। जब उधार हो गया इनका तो इन्होंने उधार के लिए उधारी के पैसे मांगे, तो पैसा देने में आनाकानी की। जब इन्होंने उनसे मांगने का प्रयास फिर किया तो इनसे इनके साथ मारपीट कर ली और मारपीट में इनको बहुत मारा, काफ़ी चोटों से लथपथ हैं ये। आज ये कमिश्नर कार्यालय भी जा रहे हैं शिकायत करने। और मैं देख रहा हूँ साथ में एक महिला भी है, मैं उनसे जानकारी कर करता हूँ इनका कि क्या मामला है, क्या बताना चाहती हैं। क्या नाम आपका?
शकुंतला।
शकुंतला जी, ये बताइए कि आज आपके बेटे ने जो अवगत कराया है कि किस लोगों ने इनको मारा है, क्या आपको ही मारा है?
हाँ, हमको धक्का दे दिया कमर उसमें हमको बहुत चोट आई, चल नहीं पाते हैं।
कितनी उम्र है आपकी?
सत्तर साल।
देखिए, सत्तर साल की महिला जिसको दबंगों ने मारा, काफ़ी चोट इनके लगी है और ये आज एंटी करप्शन कार्यालय में आके शिकायत कर रही हैं और यहाँ के कमिश्नर को भी अवगत कराने जा रही हैं। और मैं इनसे जानकारी करता हूँ कि आपके पास जब आपके साथ मारपीट की, क्या आपने संबंधित थाने में इसकी सूचना दी?
हाँ, थाने गए थे, पहले आगे वो गए थे, फिर पीछे हम गए थे तो हम बैठे थे, वो माँ गई थी, बेटी गई थी और दो लड़के गए थे, तो उनको कह दिया कि भगा दिया उनकी माँ ने कि भाग जाओ, बाहर निकले तो लड़के भाग ही आए।
दो लड़के गए थे।
और उसके बाद में बिटिया चली आई, उसके बाद में माँ भी चली आई, फिर हम बैठे रहे तो इनका नाम इनका नाम लिख लिए हैं।
मेरा चौंतीस नंबर फार्म
हम पढ़े नहीं हैं। इनका नाम लिख लिए, फिर बोले कि जाओ, अभी के इलेक्शन चल रहा है और अभी दफ़ा चौवालीस लग जाएगा तो केस लग जाएगा तो अंदर हो जाओगे। तो हम लोग को बोले कि जाओ, चले जाओ तो हम लोग भी चले आए थे।
आप कह रहे हैं कि चौ थाने गए थे, थाने में उन्होंने आपको आश्वासन दिया कि अभी जाओ, धारा एक सौ चौवालीस लगी है, उसमें आपको बंद हो जाए, बंद करना पड़ जाएगा, इसलिए आप बात माना।
हाँ कोई फिर लिखा पढ़ी नहीं किए थे।
इनका कहना कोई कार्रवाई नहीं की और मुझे वहाँ लौटा दिया गया। फिर क्या उस पर कोई, फिर क्या एक्शन हुआ आगे, आप क्या एक्शन हुआ?
सर मेरा चौंतीस नंबर पे फार्म पे नाम नोट करके पता नोट करके दस्तखत करवाया और घर जाने के लिए बोला कि आप जाओ घर।
कुछ बोलना नहीं, लड़ाई झगड़ा फिर नहीं करना है तो हम लोग बोले नहीं
नहीं, उन्होंने आपको क्या आश्वासन दिया? क्या आपकी एफआईआर लिखी या कोई कार्रवाई की या उन्हें कुछ गिरफ्तार किया?
नहीं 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 कुछ किसी को ना गिरफ्तार किया ना हमारी कोई एफआईआर लिखी है।
नहीं कुछ नहीं। ना उनकी लिखी, ना हमारी कोई की नहीं लिखी थी।
नहीं, जब आपका विवाद हुआ, मार आप लोग खाए तो एफआईआर आपकी होगी, उनकी क्यों होगी? क्या आपका कहना है क्या उन लोगों को कोई साठगांठ भी है पुलिस से?
सर ये तो हम नहीं जानकारी है हमें, लेकिन दबंग किस्म के लोग हैं और कई बार ये लोग जेल भी जा चुके हैं।
नहीं, ये तो नहीं जानकारी हमको नहीं
जैसा कि इनका कहना है वो दबंग टाइप के लोग हैं, उन जेल भी जा चुके हैं और इनका कहना है इनको अभी नॉलेज नहीं है इस बात की कि इनकी पुलिस से क्या साठगांठ है, किस तरह से पुलिस उनको सपोर्ट कर रही है, ये इनकी नॉलेज में नहीं है। जिस तरह ये एक शरीफ परिवार के लोग हैं, ये कारोबारी लोग हैं, ये अपना कारोबार कर रहे हैं और इनको दबंगों द्वारा परेशान किया जा रहा है। और क्या बताना चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से?
और हमारा कोई यहाँ नहीं है। हमारे यही एक औलाद है, हम है, बहू है, दो बच्चे, तीन बच्चे हैं छोटे छोटे नाती पोता। हम लोग न लड़ सकते हैं, न मारपीट कर सकते हैं। वो लड़के लाला चिन्हाते हैं, दारूबाजी करते हैं, कहते हैं जहाँ पे मिलेगा वहाँ पे जान से ख़त्म कर देंगे इस बच्चे को।
किसको ख़त्म कर देंगे? आपको धमकी दी गई है कि मतलब कि आपके बच्चे को हम जान से मार देंगे और उसके लिए फिर आपने जब पुलिस को आपने अवगत कराया तो पुलिस ने आपकी क्या मदद की?
वहाँ से तो फिर भेज दिए थे कि जब थाने गए थे तो वहाँ से भेज दिए थे कि अभी दफ़ा चौवालीस लगा है, जाओ लड़ाई झगड़ा ना करो, नहीं सब लोग जेल चले जाओगे। तो फिर हम लोग फिर चले आए थे।
जैसा इनका कहना है कि वहाँ पर इलेक्शन का माहौल था, पुलिस ने इनसे कह दिया जो धारा एक सौ चवालीस लगी है, आप लोग जाइए और वरना आपको बंद करना पड़ जाएगा। और मैं देख रहा हूँ आप यहाँ के आला अधिकारी, आपकी बात को मैं अपने चैनल के माध्यम से यहाँ के आला अधिकारियों को बताऊंगा, आप उनको क्या संदेश देना चाहेंगे?
सर कि हमारे साथ किसी तरह की घटना अगर होती है तो इन सबकी जिम्मेदार जो नाम लिखे हैं।
नहीं, ज़िम्मेदारी वो हो।
आपका कहना है जो लोग हमारे अपने एफआईआर एप्लीकेशन में नाम लिखे हैं वही हमारे कोई वारदात अगर होती है उसकी जिम्मेदार वो लोग होंगे।
जी।
अब इनकी बात मैं आला अधिकारियों को पहुंचाऊंगा ताकि इनको न्याय मिल सके। अब अगली अपडेट में किसी नए पढ़कर से अवगत कराएंगे। तब तक के राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खबरों से बने रहिए anti corruption India news के साथ। मैं chief editor Athar Hussain anti corruption से, साथ में कैमरामैन हरियम चौरसिया। नमस्कार, जय हिंद।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बने रहें हमारे साथ।